तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आता है हमारा सम का FORMULA. बहुत ही इजी FORMULA है सम का FORMULA. सम ऐसा एक FORMULA है जो हम एक Shortcut key से भी आप लगा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने डेटा मेंशन कर रखा है, नेम मेंशन कर रखा है, डिपार्टमेंट मेंशन है, रेटिंग एंड एक्सपेंस, ये छोटा सा डेटा मैंने मेंशन कर रखा है और तीन डिपार्टमेंट इसके अंदर है, फोर डिपार्टमेंट्स। फर्स्ट है एचआर, सेकंड है प्रोडक्शन, थर्ड है फाइन फाइनेंस एंड लास्ट है मेरा सर्विस। ठीक है खुशबू जी, अगर आपने जो है व्हाट्सएप भेजा मैं एक बार वो भी चेक कर लूंगा और यहाँ पर मैं आपका मेंशन कर दूंगा। तो टोटल हमारे पास मैंने यहाँ पे फोर डिपार्टमेंट मेंशन कर रखे हैं और साथ में उनकी रेटिंग्स मेंशन कर रखी है, उन एम्प्लॉयज की क्या क्या रेटिंग है और साथ में उनका कितना कितना एक्सपेंस है वो भी मेंशन कर रखा है। अब इस इसी डेटा के बेस पर आज हम जो है कैलकुलेशंस करेंगे, FORMULA सीखेंगे। तो ये स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आता है बेसिक FORMULA, सम का FORMULA. तो सिंपल FORMULA है इज इक्वल टू सम, आपने जो है मेंशन करना है यहाँ पर इज इक्वल टू सम, यहाँ पर आप टाइप करेंगे। आप नंबर वन, नंबर टू, एक एक करके नंबर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे नंबर एक सेलेक्ट करा, कॉमा नंबर टू सेलेक्ट करा, तो एक एक करके आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आप पूरी रेंज सेलेक्ट करना चाहो तो पूरी रेंज भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, ये इजी रहता है। मैं पूरी रेंज यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। रेंज सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट आप क्लोज करेंगे, देन एंटर जब आप प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ पर सम का FORMULA लग जाएगा और मेरे जो एक्सपेंस है नीचे टोटल होके यहाँ पे रिफ्लेक्ट करे twenty thousand eight hundred thirty nine. अब इसकी Shortcut key क्या रहती है, आप ऑल्ट इज इक्वल टू के थ्रू ये ऑटो सम का FORMULA लगा सकते हैं। ऑल्ट और इज इक्वल टू, ये दो इकट्ठे बटन आपने प्रेस करने हैं, ऑल्ट इज इक्वल टू, तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली रेंज को सेलेक्ट कर लेता है और आपका FORMULA सम का यहाँ पर लग जाता है। तो ऐसे आप सम का FORMULA लगा सकते हैं। अदरवाइज आप Shortcut key भी यूज नहीं करना चाहते, ना FORMULA यूज करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सम के बजाय आप, मैं इसको पहले डिलीट करता हूँ। यहाँ पे देखेंगे होम रिबन पर आप जाएंगे। होम रिबन पर जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑटो सम का ऑप्शन रिफ्लेक्ट होगा। जैसे ही आप ऑटो सम पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे देखेंगे नीचे ऑटो सम यहाँ पर ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो यहाँ से भी आप ऑटो सम कर सकते हैं। और गाइस आज का ये मेन पॉइंट है, पॉइंट ऑफ टुडे ये है कि अगर आप नॉर्मल कोई भी Shortcut key बनाना चाहते हैं, आपको नहीं पता, तो जब आप ऑल्ट प्रेस करते हैं तो ऊपर देखेंगे न्यूमेरिक और अल्फाबेट्स यहाँ पर शो हो रहे हैं। देखिए एच एन पी एम, तो आप इस नंबर के जरिए आप अपनी Shortcut key क्रिएट कर सकते हैं। देखिए एच, होम पे एच आ रहा है, मैं एच प्रेस करता हूँ और देखिए ऑटो सम पे मेरा यू आ रहा है, तो मैं यू प्रेस करूंगा तो यहाँ पे उसके डिटेल्स ओपन होगी, तो मैं एस प्रेस करूंगा तो एस, तो यानी Shortcut key के थ्रू मैं ऑटो सम यानी ऑटो सम का FORMULA लगा सकता हूँ। क्या था, ऑल्ट एच यू S. तो ऐसे आप shortcut key अपनी क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि shortcut key उसकी नहीं है, अभी तो इसकी shortcut key थी हमारे पास ऑल्ट इज इक्वल टू, तो हम ऐसे लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं मिल रही है तो आप ऐसे क्रिएट कर सकते हैं ऑल्ट बटन के साथ, तो आपको ईजी लगेगा। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है सम का FORMULA. नेक्स्ट आते हैं हम सम इफ के फॉर्मूले पे। सम इफ का FORMULA हमारा वहां काम करता है जब हमें कोई जो है क्राइटेरिया देना हो कि इस क्राइटेरिया के साथ यहाँ पे हमारा सम हो जाए। तो हम कैसे यूज करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पे ऊपर सिंटेक्स लिख रखे हैं, इसके सिंटेक्स क्या-क्या होते हैं, एक मिनट। तो सिंटेक्स यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखे हैं। देखिए फर्स्ट आता है रेंज। रेंज आपने सेलेक्ट करनी है। ये रेंज कौन सी रेंज रहती है जो आपने क्राइटेरिया देना है कि मैं चाहता हूँ एचआर डिपार्टमेंट का मुझे एक्सपेंस टोटल करके दे दे। तो रेंज क्या रहेगी, ये टोटल मेरी ये रेंज रहेगी, इसमें से एचआर डिपार्टमेंट सर्च करेगा। तो क्राइटेरिया क्या रहेगा, एचआर रहेगा, और सम रेंज मेरी क्या रहेगी, ये टोटल एक्सपेंस रहेंगे। तो आइए यूज करते हैं is equal to sum if मैंने यहाँ पर टाइप करा। सम इफ से ही आप समझ रहे होंगे टोटल कर दे अगर, अगर ये क्राइटेरिया मैट होता है तो। तो रेंज आप सेलेक्ट करेंगे, रेंज यहाँ पे सेलेक्ट करी, देन कॉमा टाइप करेंगे, कॉमा, एक मिनट, कॉमा टाइप करने के बाद यहाँ पर आपका एक्सपेंस मेंशन है। जब एक्सपेंस पे आप क्लिक करेंगे, अभी आप एक्सपेंस पे क्लिक नहीं करेंगे, अभी आपने सिर्फ रेंज यहाँ पे सेलेक्ट करी है क्राइटेरिया की। अभी यहाँ पर क्राइटेरिया मेंशन करना बाकी है, रेंज तो मेंशन कर दी, क्राइटेरिया मेरा क्या है, दिस सॉरी क्राइटेरिया मेरा क्या है, एचआर। मुझे एचआर इसमें से फाइंड आउट करना है, तो मैंने यहाँ पे एचआर मेंशन कर दिया, कॉमा। अब एचआर जो फाइंड करके मुझे सम क्या करना है, तो मुझे सम करना है ये एक्सपेंस। तो इजी FORMULA है, सिंपल डिपार्टमेंट मैंने सेलेक्ट करा, डिपार्टमेंट का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए वो सेलेक्ट करा, और उसके बाद मैंने एक्सपेंस सेलेक्ट कर दी कि ये एक्सपेंस का मुझे टोटल करना है। ब्रैकेट क्लोज करूंगा, देन एंटर करूंगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एचआर का इसने मुझे टोटल करके दे दिया। आप सब ध्यान से इसको देखिएगा और ध्यान से समझिएगा, क्योंकि जो मैं आपको असाइनमेंट दूंगा वो इसी पर बेस होगा। अगर आपको ये क्लियर नहीं हुआ तो हो सकता है आप असाइनमेंट भी अटेम्प्ट ना कर पाए, तो इसको ध्यान से समझिएगा। सम इफ का FORMULA हमारा कवर हो गया है। अगर किसी को डाउट है तो चैट सेक्शन में पूछ सकता है, मैं डाउट क्लियर कर देता हूं उसका साथ ही साथ। Nisha, Prahlad, Pranant, Shrichand, Shweta, Suryakant, if you any doubt you can ask in chat box.
हाँ मैं एक बार ये दोबारा बताया तो मुझे ऐसा लग रहा है कहीं के डाउट्स आ रहे हैं, मैं एक बार इसको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। तो इस सम इफ का FORMULA कहाँ काम आता है, जब हमें टोटल जो है क्राइटेरिया देके फिर सम उसका करना हो। मैं चाहता हूँ यहाँ पर एचआर का, अब मैं चाहता हूँ कि इसमें प्रोडक्शन का मुझे टोटल एक्सपेंस मिल जाए, तो कैसे करूंगा, is equal to sum if मैंने यहाँ पर टाइप करा। अब इसके अंदर देखिए तीन क्राइटेरिया आ रहे हैं, रेंज, क्राइटेरिया और सम रेंज। ये तीन चीजें मुझे यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। तो रेंज मेरी क्या है, रेंज मेरी ये क्राइटेरिया रेंज, रेंज का मतलब यहाँ पर है क्राइटेरिया की रेंज क्या है, तो ये क्राइटेरिया की मेरी रेंज है। यहाँ से मुझे क्राइटेरिया देना है कि मुझे यहाँ से ये उठा के दे दो, फिल्टर करके दे दो। तो मैंने वो रेंज सेलेक्ट कर दी, कॉमा। अब मुझे इसको क्राइटेरिया देना है कि क्या क्राइटेरिया है, क्या उठाना है इसमें से मुझे। तो मुझे क्या उठाना है, प्रोडक्शन। इस बार मैं देता हूँ यहाँ पर प्रोडक्शन, प्रोडक्शन मैंने यहाँ पर दिया। अब सिंपल यहाँ पर मैं कॉमा टाइप करूंगा। अब ये क्या पूछ रहा है कि सम रेंज सेलेक्ट करो, तो सम रेंज मेरी क्या है, मुझे क्या सेलेक्ट करना है, एक्सपेंस मुझे सेलेक्ट करना है। तो एक्सपेंस मैं पूरे सेलेक्ट करूंगा। तो ये आपका FORMULA यहाँ पर कंप्लीट हो गया। फर्स्ट सेक्शन आपने क्या करा कि क्राइटेरिया डाला कि क्राइटेरिया रेंज क्या है, उसके बाद क्राइटेरिया रेंज में से उठाना क्या है, और फिर उसके बाद यहाँ पे उसमें से सम क्या करना है, तो वो रेंज मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दी। एंटर करूंगा तो यहाँ पर टोटल प्रोडक्शन का सम मुझे दे दिया। मैं यहाँ पे टोटल देखिए करता हूँ इसका, तो नीचे रिफ्लेक्ट भी करे 6550, तो वो यहीं पर सेम मेरा रिफ्लेक्ट कर रहा है। अगर किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं। देन हम आगे बढ़ते हैं। अब आता है हमारा सम इफ्स का FORMULA. अभी जो हमने सीखा वो सम इफ था, मतलब उसमें सिर्फ हम एक क्राइटेरिया दे सकते थे कि सर मुझे डेटा चाहिए कि प्रोडक्शन का एक्सपेंस कितना है, वो एक क्राइटेरिया हो गया। अब मैं आपको दो क्राइटेरिया दे रहा हूं कि क्या, कि मुझे प्रोडक्शन का एक्सपेंस तो चाहिए, पर साथ देखिए यहाँ पे दो प्रोडक्शन है, मुझे प्रोडक्शन का एक्सपेंस तो चाहिए, बस साथ ही साथ मुझे चाहिए प्रोडक्शन में जिसकी रेटिंग दो हो उसी का एक्सपेंस सिर्फ यहाँ पर रिफ्लेक्ट करे। तो ये क्राइटेरिया, दो क्राइटेरिया हो गए, एक पहला कि प्रोडक्शन होना चाहिए, दूसरा रेटिंग उसकी दो होनी चाहिए। तो आइए दो इसके साथ करते हैं, दो क्राइटेरिया के साथ कैसे करेंगे इसको, is equal to sum ifs यहाँ पर टाइप करेंगे। सम इफ्स रहेगा, जो नॉर्मल था जिसमें एक सिंगल क्राइटेरिया लगता है वो सम इफ होता है, सॉरी सम इफ। अगर आपको डबल क्राइटेरिया लगाने हैं यानी मल्टीपल्स क्राइटेरिया लगाने हैं तो आप सम इफ्स का यूज करेंगे। तो सम इफ्स मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो अब आप ध्यान से देखिएगा, मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर दूं। देखिए सम इफ जब हम FORMULA लगा रहे थे उसके अंदर सम रेंज हम लास्ट में सेलेक्ट कर रहे थे, बट सम इफ्स के अंदर हमें ये पहले ही सेलेक्ट करनी है। देखिए यहाँ पे सम रेंज लिखी है तो ये मुझे पहले सेलेक्ट करनी पड़ेगी। इसमें क्या था, हमें लास्ट में सेलेक्ट करनी थी, सम इफ्स में हमें जो है पहले सेलेक्ट करनी है। सम इफ्स यानी कि सम इफ के आगे सिर्फ एस लगा हुआ है।
तो आप सेलेक्ट करते हैं सम इफ्स, मैंने यहाँ पर टाइप करा तो देखिए पहले मुझे क्या सेलेक्ट करना है, सम रेंज। मुझे टोटल करना क्या है, टोटल तो मुझे एक्सपेंस करने हैं, तो सबसे इजी मैंने सेलेक्ट कर लिया कि मुझे इसमें से एक्सपेंस जो है सेलेक्ट करने हैं। ओके, अब पूछ रहे हैं भाई साहब आपका पहला क्राइटेरिया क्या है। So what is your first criteria? So my first criteria is this department. मुझे डिपार्टमेंट में से जो है क्राइटेरिया उठाना है, तो क्राइटेरिया मैंने यहाँ पे लगाया comma. So what is your criteria from criteria range? So I will select HR. So मैं यहाँ पे एचआर सेलेक्ट कर देता हूँ, कॉमा एंड अब मैं यहाँ पे पुट करूंगा second criteria. So second criteria range मेरी क्या रहेगी, रेटिंग। रेटिंग मुझे क्या चाहिए, 2। I want second rating. So अब यहाँ पर मुझे सेकंड रेंज, जो सेकंड क्राइटेरिया की रेंज सेलेक्ट कर ली। अब सेकंड क्राइटेरिया सेलेक्ट करना है कि क्राइटेरिया क्या है, एच यहाँ पे क्या है 2, मुझे यहाँ से रेटिंग 2 उठानी है, ब्रैकेट क्लोज। तो ये फॉर्मूला मेरा कंप्लीट हो गया। कैसे, पहले था मेरा sum range and the second one is criteria 1 and the third one is criteria 3। तो तीन चीजें हो गई, सम, क्राइटेरिया 1 एंड क्राइटेरिया 2। तो ऐसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप एंटर करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर एचआर का जो जिसकी रेटिंग 2 है उसका टोटल कितने है, थर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड फिफ्टी। तो मेरा आंसर क्या आ रहा है, 3350। किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं। देन हम आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं हम। अगला आता है हमारा सिंपल फॉर्मूला, काउंट का फॉर्मूला। काउंट से ही आप समझ जाएंगे कि ये हमें सिर्फ काउंट करके देगा, ना तो ये सम करेगा ना कुछ करेगा, सिर्फ ये काउंट करके देगा कि इतना काउंट है। कैसे, यहाँ पर मैंने simple is equal to count का फॉर्मूला लगाना है। देखिए काउंट आ गया, टैब प्रेस करा। अब इसके अंदर क्या करें, वैल्यू 1 वैल्यू 2 एक एक करके भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सर इसने बस एक ही क्यों दिया? सर क्राइटेरिया एचआर में दोनों को सम आना चाहिए, ठीक है। मैं एक बार सम इफ दोबारा समझा देता हूँ कि तीन स्टूडेंट्स का जो यहाँ पर डाउट आ चुका है कि सम इफ जो है एक ही क्यों उठा रहा है, क्योंकि मैंने वहां पर एचआर में क्राइटेरिया उसको सिर्फ एक दिया है। मैंने क्या दिया है यहाँ पर, मैं पहले इसको हाइड कर देता हूँ एक मिनट।
तो मैंने यहाँ पर इसको क्या दिया था, देखिए मैं चाहता हूँ, हाँ तो हम कहाँ पर थे कि इसके अंदर हमें सम इफ्स का क्राइटेरिया यहाँ पे लगाना था, तो सम इफ्स का मैं क्राइटेरिया लगाऊंगा, is equal to SUMIFS मैंने यहाँ पर टाइप करा सम इफ्स। सम इफ्स क्या करता है, हम इसके अंदर मल्टीपल क्राइटेरिया दे सकते हैं, बट सम इफ के अंदर हम सिर्फ एक क्राइटेरिया दे सकते थे। सो सम रेंज यहाँ पर आपने सेलेक्ट करनी है। सम रेंज मेरी क्या रहेगी, ये एक्सपेंस, तो मुझे एक्सपेंस टोटल करने हैं। तो यहाँ तक तो आपको समझ आ गया कि सम इफ सेलेक्ट करा, देन सेलेक्ट करा मैंने सम रेंज, देन कॉमा मैं यहाँ पर टाइप करूंगा, then I click on criteria range 1। तो क्राइटेरिया रेंज 1 मेरी क्या है, मेरी क्राइटेरिया पहला मुझे डिपार्टमेंट से देना है, तो इसकी मैंने रेंज सेलेक्ट कर ली। रेंज सेलेक्ट करने के बाद ये इसको मैं दूंगा कि मुझे डिपार्टमेंट से उठाना क्या है, तो डिपार्टमेंट से मुझे चाहिए एचआर, एचआर डिपार्टमेंट मुझे पिकअप करना है, तो एचआर डिपार्टमेंट इसने पिकअप कर लिया। ये फर्स्ट क्राइटेरिया होगा इसका, this is the first criteria in which it will pick up the HR department. जो मैंने कर दिया, comma, then I will give the second criteria, criteria range is rating and the criteria is 2, bracket close. अब ये क्या फिल्टर करेगा, पहले फिल्टर करेगा ये डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट ये पहले एचआर ढूंढेगा, जब इसको एचआर मिल जाएगा तो एचआर में से क्या करेगा ये, फिर 2 वाली रेटिंग फाइंड आउट करेगा। जैसे फाइंड कर देगा फिर 2 वाली रेटिंग का जो एक्सपेंस होगा वो हमें यहाँ पर सम करके दे देगा। तो देखिए यहाँ पे 3350 दे रहा है, क्योंकि एचआर में सिर्फ एक ही रेटिंग है 2 वाला और उसकी रे-, एक्सपेंस इतने हैं। अगर देखिए मैं यहाँ पर 2 कर दूंगा इसकी भी रेटिंग, तो देखिए इसने नीचे सम दे दिया, एचआर वाले 2 रेटिंग वाले यहाँ पे सम हो गए। अगर मैं दोनों का जो है 5-5 कर दूंगा तो देखिए यहाँ पे 0 कर दी, क्योंकि इसको एचआर में 2 रेटिंग वाले मिले ही नहीं, तो इसलिए यहाँ पे दिक्कत हो गई। आई होप सो समझ आ गया होगा मिस्टर प्रहलाद। वासु जी आपको समझ आ गया? चलो हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा काउंट का FORMULA. तो काउंट का FORMULA क्या करता है, हमें टोटल करके देता है काउंट। जैसे कि यहाँ पर इसका काउंट कितना है, नीचे देख सकते हैं यहाँ पे मेंशन है 7 काउंट है इसका। तो ये 7 फॉर्मूले के थ्रू हम इसको काउंट करेंगे। अभी तो ये छोटा आपको दिख रहा है, रेंज है तो आप इजीली यहाँ से काउंट कर पा रहे हैं, बट फॉर्मूले के थ्रू कैसे करेंगे, इज इक्वल टू काउंट यहाँ पर मैंने मेंशन करा, इसमें एक एक करके भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बट मैं डायरेक्टली पूरा सेलेक्ट कर देता हूँ।
ठीक है वासु जी, मैं चेक कर दूँ आपका असाइनमेंट। तो मैंने काउंट सेलेक्ट करा, ब्रैकेट क्लोज, एंटर करूँगा तो देखिए इसने टोटल इसका काउंट मुझे यहाँ पर रिफ्लेक्ट कर दिया सेवन। तो ऐसे आप इसको काउंट कर सकते हैं। काउंट का FORMULA सिंपल होता है, ये सिर्फ काम किसी क्या करता है, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पर असाई जब स्टूडेंट्स की डिटेल मेंशन कर रहा था, मैंने काउंट का FORMULA लगाया तो चेक करने के लिए कितने प्रेजेंट है यहाँ पर, तो थर्टीन यहाँ पे दिख रहे थे, तो इसलिए मैंने यहाँ पर काउंट का लगाया। तो ऐसे यहाँ पर मैंने आपको काउंट का FORMULA सिखाया। आगे, आगे आता है काउंट इफ। काउंट तो मुझे करना है, बट मुझे अब क्राइटेरिया देना है कि इस क्राइटेरिया को काउंट करके दो, तो कैसे करेंगे? So I just select count if, then first is range and second is criteria. So मुझे चाहिए डिपार्टमेंट में से प्रोडक्शन का काउंट चाहिए, तो मैंने डिपार्टमेंट की रेंज सेलेक्ट कर ली। देन क्राइटेरिया मेरा क्या है, production, production, then bracket close, enter करूँगा। So it will give two because the production count is two. तो यहाँ पे इसने रिफ्लेक्ट कर दिया यहाँ पे टू। अगर मैं यहाँ पर कर देता सर्विस, अगर मैं यहाँ पे सर्विस करूँगा तो क्या रिफ्लेक्ट करेगा, फटाफट आंसर बताइए चैट बॉक्स में। अरे तेरी मैंने तो एंटर ही मार दिया, चलो कोई नहीं, इसने जो है वन आंसर दिया है। गुड मिस्टर प्रहलाद, ये वन ही रिफ्लेक्ट करेगा। देन आते हैं हम काउंट इफ्स पर। तो काउंट इफ्स क्या करेगा, हमने काउंट सीखा, सिंपल काउंट देगा। काउंट इफ्स क्या करेगा, हम एक इफ की एक सिंगल क्राइटेरिया दे सकते हैं, बट काउंट इफ्स में हम मल्टीपल क्राइटेरिया के साथ काउंट कर सकते हैं। कैसे वो करते हैं, इज इक्वल टू काउंट मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा, काउंट इफ्स सेलेक्ट करा, criteria range one, what is the criteria range one, this one I want criteria of department, so I just give the HR. मुझे एचआर चाहिए तो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया एचआर। देन मैं यहाँ पे सेकंड क्राइटेरिया मेंशन करूँगा, first criteria is completed, then I will give the second criteria syntax, यानी criteria range two and criteria two. तो क्राइटेरिया रेंज मेरी क्या है, दूसरी रेटिंग चाहिए जिसकी रेटिंग हो दो। तो अब आपको क्लियर है, पहले प्रोडक्शन देखेगा, मतलब कि यहाँ पे पहले चेक करेगा एचआर में कितने बंदे हैं, अगर एचआर में बंदे हैं तो उसमें उनकी रेटिंग दो वाले कितने हैं, तो इसने दे दिया सिर्फ एक ही है क्योंकि वहाँ पे रेटिंग दो वाला एक ही है, तो इसलिए यहाँ पर इसने वन रिफ्लेक्ट कर दिया। अगर मैं यहाँ पर और एचआर एक और कर दूँगा तो यहाँ पर देखिए अभी भी एक करा है क्योंकि यहाँ पे इसकी फाइव रेटिंग में टू करूँगा तो यहाँ पे ये टू रिफ्लेक्ट करेगा। एक और मैं टू कर देता हूँ तो यहाँ पे थ्री रिफ्लेक्ट करा because H R is three and the rating is also three.
अगर किसी को डाउट है चैट सेक्शन में पूछ सकते हैं। देन हम आगे बढ़ते हैं एवरेज के फॉर्मूले पे। और गाइज आज जो है आप सबके लिए एक छोटा सा क्विज है। मैं अभी आपको चैट सेक्शन में एक यूआरएल शेयर करूंगा। उस यूआरएल पे आप जब क्लिक करेंगे तो एक टेस्ट फॉर्म ओपन होगा और उस टेस्ट फॉर्म को आपने जो है ओपन करके उस टेस्ट फॉर्म को फिल करना है। फिल करने के बाद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। फर्स्ट में आपको अपना जो है नेम फिल करना होगा, देन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, वो आप जो है फिल करेंगे तो तुरंत आपको जो है आंसर वहां पर मिलेगा कि आपका जो है क्या स्कोर था क्या नहीं था। तो मैं भी चेक कर पाऊंगा कि आपको जो है अभी तक मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो क्या समझ आ रहा है क्या नहीं। वो जस्ट बेसिक है जो हमने फर्स्ट क्लास में कवर करा था उससे रिलेटेड हम मैंने जो उसको प्रिपेयर करा है, तो आप एक बार अटेम्प्ट करेगा, मैं वो जरूर शेयर करूंगा। या मैं फरमान जी इसको रिपीट कर देता हूँ। काउंट इफ्स का फॉर्मूला अगर हमारे पास मल्टीपल क्राइटेरिया के साथ हमें कुछ काउंट करना हो तो वो हेल्प करता है। अगर जैसे कि मैं चाहता हूँ डिपार्टमेंट में एचआर वाले डिपार्टमेंट काउंट करें और साथ में अगर एचआर डिपार्टमेंट है तो उसमें जो दो रेटिंग वाले वो सिर्फ उसी को काउंट करे, अगर यहाँ पर पांच हो तो वो उसको काउंट ना करे। तो कैसे करेंगे? Is equal to count ifs mention करा, क्राइटेरिया रेंज वन मेरी क्या है दिस वन, कॉमा क्राइटेरिया क्या है मेरा एचआर, सेलेक्ट कर लिया। देन क्राइटेरिया टू क्या है मेरा रेटिंग, सेलेक्ट कर ली, कॉमा देन मैं सेलेक्ट करूंगा टू, मुझे जो है रेटिंग चाहिए टू, एंटर करूंगा तो इसने टू क्यों करा क्योंकि एचआर में टू परसेंट तीन है बट रेटिंग वाले जो है सिर्फ दो है। आपको जो है क्विज मुझे सेंड नहीं करना, वहां पे सबमिट कर देंगे तो मुझे रिसीव हो जाएगा। अब आते हैं हम एवरेज वाले फॉर्मूले पे। एवरेज सिंपल फॉर्मूला है, मैं आपको पहले भी सिखा चुका हूँ, जो मीन जिससे हमने निकाला था, एवरेज निकाला था जिससे, इज इक्वल टू, ये जस्ट रिवीजन है, इज इक्वल टू एवरेज मैंने टाइप करा, सेलेक्ट कर दिया और यहाँ पे उसका टोटल मुझे एवरेज दे देगा। तो ऐसे आप एवरेज निकाल सकते हैं। अगर इस फॉर्मूले में किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं, बहुत ही इजी फॉर्मूला है। इज इक्वल टू एवरेज और रेंज सेलेक्ट करेंगे, you will select the range and just click on enter, you will find the average means mean. Then आते हैं हम एवरेज इफ पर। एवरेज इफ हमारा क्या काम करता है, एवरेज तो शो करता है बट एक क्राइटेरिया के साथ शो करता है कि हम उसको क्राइटेरिया देने कि एचआर डिपार्टमेंट का सिर्फ जो मुझे एवरेज शो करे। तो कैसे करेंगे, is equal to average, then sorry average if, average if select करा। फर्स्ट मुझे क्राइटेरिया रेंज सेलेक्ट करनी है। क्राइटेरिया रेंज क्या है, दिस वन, और क्राइटेरिया क्या है, व्हाट इज क्राइटेरिया, एचआर।
एच आर सेलेक्ट करा, कॉमा, अब एवरेज रेंज क्या है, दिस वन, तो एवरेज ले लिया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर। तो इसका एवरेज क्या है, two thousand five hundred five five six, तो इसने एवरेज उसका कैलकुलेट कर दिया। ये टोटल का नहीं करा, इसने सिर्फ एचआर वाले डिपार्टमेंट का एवरेज करके दिया है। अब वासु जी एवरेज होता है जब आपका जैसे टोटल मार्क्स जो आते हैं उसमें से टोटल मार्क्स तो आप सब जो है सब सब्जेक्ट में आपके फिफ्टी सिक्सटी ऐसे मार्क्स आते हैं, सेवेंटी एटी ऐसे भी आते होंगे। तो टोटल जो मार्क्स आते हैं आप उसको ऐसे तो बोलते नहीं होंगे सिक्स हंड्रेड मार्क्स आए हैं, तो उसका आप एवरेज बताते हो ना कि एवरेज कितना आया, टोटल डिवाइडेड बाय जैसे सेवन सब्जेक्ट है टोटल डिवाइडेड बाय सेवन हंड्रेड, तो ऐसी ये एवरेज करके देता है कि टोटल डिवाइडेड बाय और जितना काउंट है, तो ऑटोमेटिकली उसका एवरेज करके दे देता है। मैं एक बार दोबारा समझा देता हूँ। एवरेज इफ का formula is equal to average if मैंने यहाँ पर टाइप करा, आपने फर्स्ट रेंज सेलेक्ट करनी है, रेंज यहाँ पर सेलेक्ट करी, कॉमा, देन क्राइटेरिया क्या है मेरा, एच आर, एच आर मैंने इसको क्राइटेरिया दिया इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, कॉमा, अब इसको एवरेज रेंज क्या देने, मुझे किस चीज का एवरेज करना है, मुझे एक्सपेंस का एवरेज करना है, ब्रैकेट क्लोज, एंटर करूंगा तो मुझे उसने एचआर डिपार्टमेंट का एवरेज करके मुझे यहाँ पर दे दिया कि एवरेज जो एक्सपेंस है एचआर का वो इतना है, twenty five hundred fifty six है। देन आते हैं हम एवरेज इफ्स के फॉर्मूले पे। बहुत ही इजी फॉर्मूला है, जैसे हमने जो है सम इफ्स देखा, काउंट इफ्स देखा, वैसे ही एवरेज इफ्स होता है मल्टीपल क्राइटेरिया के लिए। एवरेज इफ्स मैं यहाँ पर टाइप करूंगा, इफ्स यहाँ पर टाइप करा, एवरेज रेंज मेरी क्या है, इसमें हमें पहले ही एवरेज सेलेक्ट कर लेना है, रेंज मुझे इसका एवरेज लेना है तो एवरेज रेंज मेरी ये होगी, कॉमा, अब इसमें मुझे पहला क्राइटेरिया देना है, पहला क्राइटेरिया मुझे डिपार्टमेंट से लेना है और क्या देना है, एचआर सेलेक्ट कर लिया, कॉमा, सेकंड क्राइटेरिया क्या देना है, रेटिंग का, रेटिंग कितनी उठानी है, टू, तो ब्रैकेट क्लोज करूंगा, एंटर करूंगा तो रिफ्लेक्ट करेगा थर्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टी, क्योंकि इसमें एक ही टू है, अगर मैं दो इसको भी दो कर दूंगा तो ये रिफ्लेक्ट करेगा twenty five hundred fifty six. अगर किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं, हमारा ये फॉर्मूला कवर हो चुका है, average, average if and average ifs. Don't worry, किसी को ज़्यादा वो होने की जरूरत नहीं है कि, कि समझ नहीं आ रहा क्या नहीं हो रहा, आप जितना होता है उतना अटेम्प्ट करिए, मैं असाइनमेंट दूंगा उसको अटेम्प्ट करिए, अगर कोई डाउट आता है तो मैं इसको जरूर क्लियर करूंगा।
लास्ट आता है हमारा काउंट ब्लैंक। हम सिंपल काउंट कर रहे थे, बट ये काउंट ब्लैंक क्या करता है, अगर डेटा के अंदर कुछ ब्लैंक सेल होंगे तो उसको काउंट करने में हेल्प करता है। देखिए is equal to blank count blank मैंने सेलेक्ट करा और रेंज पूरी सेलेक्ट कर दी, सिंपल रेंज सेलेक्ट करनी है, ब्रैकेट क्लोज करूंगा तो देखिए इसके अंदर दो ब्लैंक है, वन और टू, तो इसने काउंट दे दिया टू। अगर मैं एक और डिलीट कर देता हूँ तो तीन ब्लैंक हो गए, तो इसने आंसर दे दिया थ्री। तो काउंट ब्लैंक ऐसे काम करता है। अगर किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं।